हेलो फ्रेंड, जब से हमारे कंट्री के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने पार्लियामेंट में नीट के एजेंडा को उठाए हैं, उसके बाद से ये मामला और भी तूल पकड़ते देखा जा रहा है। और देखो इसमें सिचुएशंस बनी क्या है। Most important thing is that कि सबसे पहले कि जो है बुकलेट जो है मैच किया गया है वो मैच हो गया है और सीबीआई जो इन्वेस्टिगेट कर रही है उसको ये बात पता चल गया है सीबीआई को भी कि एनटीए जितना नीट एंड क्लीन एग्जाम्स लेने का प्रोमिसेस करता है वैसा कुछ भी नहीं है, हर जगह लूप होल देखे गए हैं। अच्छा, इसके अलावा जो है एक्यूज्ड जो पकड़े जा रहे हैं वो डिफरेंट डिफरेंट स्टेट से डिफरेंट डिफरेंट जगह से पकड़े जा रहे हैं। इसके अलावा सेंटर जो हाईजेक हुआ है उसका भी प्रूफ मिल गया है। फिर फोर्थ ऑफ मे को इंस्टा पे जो यानी कि पेपर्स जो लीक हुआ था वो, वो भी मैच हो गए हैं, उसको भी पता चल गया है। इसके अलावा जो बर्न क्वेश्चंस पेपर थे उसमें से 68 क्वेश्चंस जो मैच कराए गए हैं और नीट एंट्रेंस एग्जामिनेशन जो फिफ्थ मई को कंडक्ट कराए गए थे उससे ब्लेंड कर रहे हैं, यानी कि सेम क्वेश्चंस थे। एंड इसके अलावा जो है डेटा का जो प्रॉब्लम्स था, डेटा ब्रीच, वो भी हुआ है नीट एग्जामिनेशंस में। तो इस तरह से कंप्लीट एविडेंस है इस बात को लेकर के कि इस एग्ज़ाम्स को रद्द करके आप इक्वल प्लेइंग फील्ड जो सबको और नीट कंडक्ट करो दोबारा, जितने भी आपको टाइम देना है दो। इट्स ओके टू बी कि सुप्रीम कोर्ट पे सबकी निगाहें जो है लगी हुई है। But what I am trying to tell you कि बहुत सारे लोग ये बोल रहे हैं कि जो जो बच्चे six eighty, six seventy, six fifty लाए हैं, देखो मैं आपको बताता हूँ कि नीट एंट्रेंस एग्जामिनेशंस में 350 भी आपके आए हैं, 360 भी आए हैं, 400 भी आए हैं, 500 भी आए हैं ना, तो आप मेहनत करके ही लाए हो। आपको भी उतने ही टेंशन है कि भाई हमें हमें भी कुछ करना है, ऐसा नहीं कि 650 वाले को ही करना है। तो अब इसमें ये हल्ला करने से बहुत ज़्यादा कुछ नहीं होगा। अब आपके पास दो सॉल्यूशंस है इस गवर्नमेंट के पास भी कि भाई इतना जो प्रूफ मिल रहा है इसका मतलब सीधा सा हुआ कि पेपर लीक हुआ है। पहले तो इस बात को थोड़े से लीपापोती करने का कोशिश किया गया इवन एनटीए के द्वारा भी, बट अब ऐसा नहीं है, पता चल गया है कि पेपर लीक हुआ है। तो आपके पास दो सॉल्यूशंस में क्या क्या है कि एग्जाम्स को रद्द करके फिर फ्रेश एग्जामिनेशंस आप कंडक्ट कराओ, एंड इसके अलावा आपके पास सॉल्यूशन से कुछ ऐसा अल्टीमेट सॉल्यूशंस निकालो ताकि हर बच्चे के लिए एक लगे कि नहीं भाई ये सॉल्यूशंस बहुत अच्छा है, इस पर ट्रस्ट किया जा सकता है एंड हम एग्री करते हैं। अगर RE-NEET नहीं भी होता है तो इस सॉल्यूशन से हम एग्री करते हैं, क्योंकि जो एनटीए ने बोला था कि 1563 कैंडिडेट को ग्रेस दिया गया था, उसमें भी कहीं कोई दम नहीं है। तो माई क्वेश्चन इज़ दैट कि यार आप इतने बड़े एग्जाम्स में जहाँ पे कि 25 26 लैक्स कैंडिडेट अपीयर होते हैं, वहाँ पे अगर इस तरह के लूप होल हो रहे हैं तो आप एक जो है छोटे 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 जगह पे जा कर के ठीक ठाक कर कर के आप इसका सॉल्यूशंस नहीं निकाल सकते हो, आप ट्रस्ट बिल्डअप नहीं कर सकते हो। आपको सबके लिए एक ऐसा सॉल्यूशंस निकालना पड़ेगा, जैसे कि अगर आप RE-NEET को रद्द कर RE-NEET करा रहे हो, नीट को रद्द करके और इक्वल प्लेइंग फील्ड दो, चाहे जितने भी आपको टाइम देना है, तो इसी तरह के सॉल्यूशंस काम आने वाले हैं इसमें। अब यहाँ पे बीच में ये चीज़ें मत लाओ कि इस कैंडिडेट को मेहनत, देखो सब कोई मेहनत करके नीट एंट्रेंस एग्जामिनेशन देता है। जो बहुत कम स्कोर्स करता है वो भी पढ़ करके ही जाता है, और जो बहुत जो है स्कोर्स करता है वो भी पढ़ करके जाता है। तो ऐसा कुछ नहीं है। इम्पोर्टेंट थिंग इज़ दैट कि कोई भी कैंडिडेट के साथ इनजस्टिस नहीं होनी चाहिए। तो ये सिचुएशन अभी बनी हुई है। डेफिनेटली सबकी निगाहें सुप्रीम कोर्ट पे ही टिकी हुई है कि अगर सीबीआई जा कर के उनको बोलता है और डेफिनेटली प्रूफ तो पेपर लीक का कंप्लीट है, तो अब देखो क्या होता है। आप इस वीडियोस के बारे में क्या सोचते हो कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन करना।